In return of my effort to guide you as much as I can, I will be very grateful if you like my video and subscribe my channel. Hello everyone, welcome to Suman Suggestion. आज मैं इस वीजियो में आपको वाशिंग मशिन में ब्लांकेट कैसे दोते हैं, कमबल कितना दो सकते हैं और किस तरह दोते हैं, पुरी डिटेल में आपको इस वीजियो में दिखाऊंगी. इस इशू पे बहुत सारे रिक्वेस्ट मुझे आये थे, बहुत दिनों से कि मैं वीडियो बनाऊं, sorry for delay my viewers. Viewers आप से request है कि इस वीडियो को आप तिल दे एंड एखी क्योंकि मैं किवर कमबल ही धोने को नहीं, इसमें बहुत कुछ आपको important information में साथ साथ देती रहोंगी. मेरी ये 6-8 की कमबल थी, जो double bed sheet की और ये rate वाली जो थी वो 4-8 की छोटी वाली है, मैं दोनों ही washing machine में ट्राइ करके दिखाऊंगी, पहला doubt तो यहीं होता है कि double कमबल धो सकते है कि नहीं, single धोएंगे तो कितना धोएंगे, तो मैं double जो कमबल है वो डालने की कोशिस करी में ट्राइ कर रही हूं, इस में problem क्या आ रहा है volume मेरा जो अगर weight जिस साफ से washing machine अच्छा से धो देगा, लेकिन घुस नहीं पा रहा है, तो मैं double जो blanket है वो इसमें नहीं धो पाऊंगी, मेरा 6.5 kg का machine है, अब ये single वाला है, single का material देखिए थोड़ा सा थिक है, एक जो first वा that it is thick तो मुझे सिर्फ एक ही धोने होंगे पहला इशू तो यह क्लियर हो गया कि अगर पतली कंबल है तो सिंगल डबल धो सकते हैं और मोटी कंबल है तो एक धोएंगे सेकेंड इशू डिटर्जेंट पे आप इजी से दो सकते हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन ऐसा कोई कंपल्सरी नहीं है अगर आपके पास सर्फ एक्सल है तो वो भी बहुत अच्छा धूलेगा अब थर्ड इशू क्वांटिटी मैं देखती हूं कि कुछ लोग होते हैं ज जाग बन जाता है जो कि वो लास्त तक रहता है नहीं उससे क्या होता है उसे मशीन पर एफक्ट पड़ता है देखें मेरा ये कंबल साफ है मैं आपको किवल दिखा रही हूं इसलिए धोने के लिए मैं उसमें से हाफ निकाले मतलब मैं डेर्ड चमस दे रही हूं इजी दो ठक गंदूंगी अगर आपका ज्यादा गंद है तो थोड़ा बढ़ा दीजे क्वांटिटी लेकिन हमेशा आप डिटर्जेंट या इजी दीजिए तो नाप कर दीजिए कभी भी स्कूप है स्कूप से डिटर्जेंट दीजिए लिक्वीड है तो लीड से दीजिए तो मुझे कुछ भी चेंज ने करना है मैं स्टार्ट कर दे रही हूं तो कंक्लूजन इस डाट की मशीन सिंगल ब्लैंकेट ही धो पाएगी हाँ जो एक एसी की होती है ब्लैंकेट एक्टम थीन मैटेरियल वो दो आप धो सकती है इन फैक्ट अगर दो नहीं है तो उसको बै शिकायत है कि आप भर-भर के लाइक करते हैं मेरी इतने सारे विवर्स से उसके वन टेंथ टाइम्स भी अगर मुझे वो सब्सक्राइब करें तो आज मुझे बहुत खुशी मिलती और मुझे काम करने का बोस्ट मिलता है यस इट वाज माई मिस्टेक दाट इनिशली आई और मैंने आपको हर दो सेंटेंस में प्रीज सब्सक्राइब किजिए नहीं कहा था आज की यह मेरे देखने वाले इतने इंटलिजेंट हैं आप से रिक्वेस्ट है कि आपको अगर कोई भी राइट इंफॉर्मेशन मिलता है आप लाइक करते हैं यह लाइक माई वीडियो और यू गिब में क्रेडिक तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए कि मैं और इसके लिए टाइम दू रिसर्च करू और आपके पास राइट इंफॉर्मेशन लेकर आऊं चलिए बहुत बगबग कर ली लेकिन मेरे इस बात को सिरियसली लीजेगा आई फिल वेरी साड सब्सक्राइब माई चैनल मैं देखती हूं कि जो हर दो-दो लाइन पर बोलते हैं सब्सक्राइब कीजिए वे सब्सक्रिप्शन पाते हैं बट मैं ना सब्सक्रिप्शन के बारे में बोली हूं ना आप से रिक्वेस्ट करती हूं तो मुझे कोई सब्सक्राइब भी न करे दाट इस नाट फेयर चलिए मैं इस इशू पर आतू हूँ कि इसको साफ करने के लिए देख रहे हैं ना मैंने मेरे ये पूरे अग्दम साफ कंबल है आपको ये पानी से दिख रहा होगा कोई गंदगी नहीं है लेकिन कोई आपको इसमें सड्स नहीं दिखेंगे यानि दोना भी नहीं चाहिए क्योंकि कंबल धोते वक्त आप देखिएगा जो स्पीन होता है बहुत कम होता है इसमें बहुत पानी लगता है एक कंबल को दोने के लिए मनें आप समझे नहीं भी तो 25 लेटर पानी लेता है तो अगर आप उसमें भरके डिटर्जन दे देती है य तो आप डिटर्जन दे कर और इस तरह वाशिंग कर सकती है और जहां तक लोड का सवाल है वो 6 kg का आपका वाशिंग मशीन है तो आपका दो ब्लैंकेट अगर घुश सकता है उसमें तो दो लेगा और इस तरह ये लास्ट में स्पिनिंग होके पानी पूरा ड्राई हो आउंगी देखिए डिटर्जेंट देकर मैं धोई हूं कोई प्रॉब्लम नहीं आया फर सेम वैसा है और साफ एकदम है देखिए ये साफ हो गया है और सुखा सुखा भी हो गया बस इसको दो घंटे आप हवा में दे देंगे ना तो एकदम पूरा अच्छी तरह से आप र प्रॉजन हुए थे उसी टॉपिक पे मैं ज्यादा कंसेंट्रेट होके ये वीडियो बनाई हूं I think this video must be helpful for you मैं काफी research and study करके वीडियो बनाती हूं keeping that in mind please my viewers you can thank me by subscribing my channel stay healthy and happy thanks